Ignou से एमकॉम कोर्स कर रहे सभी स्टूडेंट्स का आज के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए IBO 5 का सैम्पल क्वेश्चन आंसर पीडीएफ लेकर आए हैं, जिसे आप गैस पेपर या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर पीडीएफ भी कह सकते हैं। सब्जेक्ट नेम है आपका अंतर्राष्ट्रीय विपणन लॉजिस्टिक। तो ये सब्जेक्ट कोड Ignou के एमकॉम फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स का है। ये पीडीएफ देखिए एग्जाम के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस पीडीएफ में आपको तीन सेट सॉल्व पेपर दिया जाएगा। ये तीन सेट सॉल्व पेपर बिल्कुल उसी फॉर्मेट से होंगे जैसे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो 25 टू 30 क्वेश्चंस यहाँ हो सकते हैं, तो इसको आप ध्यानपूर्वक जरूर देख लें। और आपको बता दें ये Sample Paper Hindi मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए है, लेकिन हमारे पास इसका इंग्लिश मीडियम में भी Sample Paper अवेलेबल है। इंग्लिश मीडियम का पहले ही वीडियो अपलोड किया जा चुका है, जिसको आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एक एक करके उनके क्वेश्चन और आंसर को देखते हुए चलते हैं। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है, रणनीतिक लॉजिस्टिक योजना के मुख्य पक्ष क्या है? इन पक्षों की व्याख्या कीजिए और इन्हें प्रभावित करने वाले कारकों को भी सूचीबद्ध कीजिए। तो लॉजिस्टिक योजना का मुख्य पक्ष क्या है और इसके पक्षों की आपको व्याख्या करनी है और इसको कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं ये भी आपको सूचीबद्ध करना है या बताना है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यानपूर्वक जरूर देख लें। और जो स्टूडेंट इस पीडीएफ को परचेज करना चाहते हो वो दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके इस पीडीएफ को परचेज कर पाएंगे। क्वेश्चन सेकंड आपसे पूछा जा सकता है, सामग्री आवश्यकता नियोजन तथा एकदम समय पर विनिर्माण संकल्पनाओं की संक्षेप में व्याख्या कीजिए। यहाँ आपसे कई शॉर्ट नोट्स के रूप में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन सेकंड में तो यहाँ आपका पार्ट ए था। पार्ट बी में आपसे पूछा जा सकता है जहाज़ों के पंजीकरण तथा उसमें परिवर्तन की प्रक्रियाओं का विवेचन कीजिए। इसी प्रकार से सी और डी यहाँ चार क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, यहाँ आपको दो दिए गए हैं। क्वेश्चन थ्री हो सकता है आपका, एक देश के लिए जहाजरानी के महत्व के विभिन्न कारणों की संक्षेप में व्याख्या कीजिए तथा भारतीय जहाजरानी उद्योग द्वारा समान, सामना की जा रही बाध्यताओं का उल्लेख कीजिए। तो यहाँ पे पोर्ट्स के बारे में बात की जा रही है, समुद्र से जो व्यापार होते हैं उनके बारे में आपको कुछ जिक्र देना होगा कि ये क्यों इम्पोर्टेंट है और भारत में इसके लिए कौन-कौन सी बाधाएं आ रही हैं उसको भी आप यहाँ बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है।
निम्नलिखित में अंतर बताइए। तो यहाँ आपको अंतर बताना होगा समान कार्गो दर तथा विशिष्ट कार्गो दर के बारे में। तो समान कार्गो दर क्या होता है और विशिष्ट कार्गो दर क्या होता है, इसके बारे में आप अंतर बताएंगे। दूसरा आपसे यहाँ पूछा जा सकता है लाइनर शिपिंग कॉन्फ्रेंसों के लिए यूएन कन्वेंशंस की आचार संहिता की मुख्य विशेषताओं का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन सिक्स हो सकता है आपका विपणन लॉजिस्टिक की अवधारणा तथा उसके उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। और ये पीडीएफ देखिए उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होगा जिनके पास स्टडी मटेरियल अवेलेबल ना हो, क्योंकि IGNOU में हमारे ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ऑनलाइन बुक का ऑप्शन एडमिशन के टाइम सेलेक्ट किया था और उनको IGNOU की तरफ से बुक नहीं मिली हो, या किसी अन्य कारण की वजह से भी आपको अगर IGNOU से बुक नहीं मिली हो तो लास्ट टाइम स्टडी के तौर पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बेटर होगा कि इस पीडीएफ के साथ साथ आप कुछ अन्य टॉपिक्स को भी ज़रूर कवर करें ताकि आपके एग्ज़ाम में बेहतर अंक आ पाए। इस प्रकार से आपका ये सेट वन समाप्त होता है। सेट टू और थ्री भी इसी पीडीएफ में इंक्लूड है। परचेज करने के लिए दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर जरूर मैसेज करें। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.